नमस्कार, मैं हूं अंकुर और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। दलितों को प्रताड़ित करने और उनके मौलिक अधिकारों को छीनने की वारदातों में एक नई घटना जुड़ गई है। गुजरात के बनासकांठा में एक दलित सैनिक को शादी में घोड़ी चढ़ने से रोक दिया गया। बाद में पुलिस हस्तक्षेप के बाद वह बारात लेकर जा सका। पुलिस ने इसकी पुष्टि करते हुए कहा है कि इस मामले में एफआईआर दर्ज कर लिया गया है, स्थिति नियंत्रण में है। आइए अब जान लेते हैं कि पूरा मामला क्या था। संदीपत गांव के आकाश कोटडिया की शादी थी। वह सेना में है और जम्मू कश्मीर में तैनात हैं। जब वह बारात लेकर निकले, गांव के दबंग सवर्णों ने उन्हें घोड़ी चढ़ने से रोक दिया। इसके बाद बारात पर पथराव किया गया। बनासकांठा के दलित समाज के अध्यक्ष दलपत भाई भाटिया ने इंडिया टुडे से कहा कि कुछ दिन पहले कोटडिया शादी करने के लिए गांव आए। जब हमने सवर्णों की आपत्तियों की अनदेखी की, कुछ लोगों ने हम पर पथराव किया। इसमें 60 साल के एक बुजुर्ग और गरबा कर रही कुछ औरतें घायल हो गईं। इसके साथ ही डीजे सिस्टम भी खराब हो गया। हमने पुलिस बुलाई, तब उन्होंने हमें सुरक्षा दी। कुछ दिन पहले मध्य प्रदेश के शिवपुरी में दो दलित बच्चों को खुले में शौच करने की वजह से पीट पीट कर मार डाला गया। यह वारदात भावकेडी गांव की है। पुलिस ने 12 साल की उम्र के इन दो बच्चों की पहचान रोशनी और अविनाश के रूप में की है। ये बच्चे पंचायत भवन के सामने ही खुले में शौच कर रहे थे। इस पर कुछ लोगों ने उन्हें पकड़कर बुरी तरह पीटा। बाद में उन्हें पास के अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। पुलिस इंस्पेक्टर धाकड़ ने कहा है कि मामले की जांच शुरू कर दी गई है। इसी तरह हरदोई में 20 साल के युवक को कुछ दबंगों ने जिंदा जला दिया। बताया जा रहा है कि उसके दूसरी जाति की महिला के साथ संबंध थे। इस घटना का सबसे दुखद पहलू यह है कि बेटे की मौत के सदमे में युवक की मां की भी मौत हो गई है। पुलिस का कहना है कि यह मामला ऑनर किलिंग का लगता है। यह वारदात शनिवार को हरदोई जिले के भदेसा इलाके में हुई है। कुछ समय पहले उत्तर प्रदेश के ही जौनपुर में दलित समुदाय के लोगों के साथ ऐसी ही बर्बर घटना हुई थी। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था, जिसमें दलित समुदाय के तीन लोगों को नंगा कर पीटते हुए देखा गया था। इन पर चोरी की कोशिश करने का आरोप लगाया गया था। एक अन्य घटना में मुजफ्फरनगर जिले के तुगलकपुर गांव में अगस्त 2018 में एक ऐसा ही मामला सामने आया था। काम करने से इनकार करने पर दो दलितों की कथित तौर पर पिटाई की गई थी। मई 2018 में बदायूं जिले में वाल्मीकि समाज के एक व्यक्ति के साथ मारपीट कर उसकी मूंछ उखाड़ने और जूते में पेशाब पिलाने का भी मामला सामने आया था। आज की वीडियो में इतना ही। बाकी खबरों के लिए बने रहिए Satya Hindi डॉट कॉम के साथ।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।